padap hormone <clears throat> या plantharmon को लेकर हमेशा एक तो लिस्ट याद नहीं रहती कि हार्मोन्स के नाम क्या-क्या हैं, वो काम क्या-क्या करते हैं। तो उसको लेकर हम एक ट्रिक हमने बनाई है कि जो padap hormone या plantharmon है तो उसमें जो पौधों में जो पाए जाते हैं हार्मोन है उसकी क्या ट्रिक होगी और उसको हम कैसे याद रखेंगे। तो हार्मोन्स के बारे में डेफिनेशन तो हो गई कि रासायनिक पदार्थ हैं जो वृद्धि नियंत्रण और समन्वय का कार्य करते हैं पौधों के अंदर। अब इसमें मैंने आपको एक ट्रिक मैं दे रहा हूँ, आए साई जी, आए साई जी, मतलब आप साई को जो है बुला रहे हैं तो आए साई जी, बस ये ट्रिक आप याद रखिए। तो पहला आपका बन जाएगा आ से ऑक्सीन, आए तो आ से ऑक्सीन हो जाएगा। फिर ए से एब्सिसिक अम्ल, आए, आ से ऑक्सीन, ए से एब्सिसिक अम्ल, सा से साइटोकाइनिन, आए साई, अब ई से इथिलीन और जी से जिब्रेलिन। तो आए साई जी अगर आप याद रख लेते हैं तो ऑक्सीन, एब्सिसिक अम्ल, साइटोकाइनिन, इथिलीन, जिब्रेलिन सारे नाम आपको याद रह जाते हैं। फिर उसके बाद में अगर इनके आपको उपयोग याद नहीं हो तो शिव को फल चढ़ाओ अंकल, तो शिव को फल अंकल है ना, ये तो आपके साईं बाबा का हो गया आए साईं जी। अब शिव को फल अंकल, शिव को फल अंकल मतलब शी से आप शुरुआत करेंगे तो ये शीर्ष प्रमुखता के लिए उत्तरदायी है ऑक्सीन। ये ऑब्जेक्टिव में बहुत पूछते हैं कि शीर्ष प्रमुखता मतलब लंबाई में वृद्धि में कौन सहायक है, तो ये ऑक्सीन है। फिर वह, अब वह से हो जाएगा एब्सिसिक अम्ल को बोलते हैं वृद्धि रोधक हार्मोन, ये वृद्धि को रोकता है, बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। फिर को, को से बन जाएगा कोशिका विभाजन के लिए उत्तरदायी, तो साइटोकाइनिन जो है वो कोशिका विभाजन के लिए उत्तरदायी है। फिर शिव को फल, अब इथिलीन एक ऐसा हार्मोन है जो प्राकृतिक हार्मोन है जो फलों को पकाता है, तो फलों को पकाने वाला हार्मोन है इथिलीन। और शिव को फल और अंकल, तो जिब्रेलिन से हो जाएगा अंकुरण में सहायक और तने की वृद्धि में सहायक। तो इस तरीके से हम बहुत आसानी से padap hormone और उनमें पाए जाने वाले हार्म, पौधों में पाए जाने वाले हार्मोन्स के नाम, उनके कार्य बहुत अच्छे से याद रख सकते हैं इस ट्रिक की मदद से।